नमस्कार और बहुत बहुत मुबारक। nifty 20,000 पहुंच गया है। हाँ, ये ऑब्वियसली खुश होने वाली तो बात है ही कि हमारा मार्केट जो है वो अब लाइफ टाइम हाई लेवल पे आ गया है और कहीं ना कहीं ये हमको फीलिंग तो मिल रही थी कि मार्केट हाई जाएगा, बिकॉज जो ओवरऑल एनवायरनमेंट क्रिएट हो रहा था ब्रॉडली वो लग रहा था कि मार्केट हाई जाने वाले एनवायरनमेंट है। ऑल्दो लास्ट एक दो दिन से आ, कुछ दिनों से थोड़ा बहुत डॉलर का मूवमेंट और थोड़ा बहुत जो क्रूड ऑयल का मूवमेंट आया उसके कारण मन डगमगा रहा था और जिस हिसाब से मिड कैप और स्मॉल कैप में रैली आ गई, अमेजिंग, मतलब ऐसा लग रहा था कि शायद अभी ओवरबॉट जोन में मार्केट आ चुका है। तो या तो टाइम बेस्ड करेक्शन होगा, मतलब या मार्केट यहाँ रुकेगा थोड़ा देर, या एक थोड़ा सा प्राइस करेक्शन हो सकता है। मैं एक बात एकदम क्लियर कर देता हूँ कि देखिए, आप मार्केट में किस दूरी से मार्केट को देख रहे हैं उसके हिसाब से आप डिसाइड करते हैं कि मार्केट कितना तेज और हो सकता है या कितना मंदा और हो सकता है। ठीक है, अगर हम आवरली चार्ट देखते हैं तो हमको एक अलग तरीके का मार्केट का दिशा दिखता है, हमको लगता है ओ बहुत बढ़ गया तो हो सकता है करेक्ट हो जाए। अगर हम डेली देखेंगे तो उसका नज़रिया बहुत चेंज हो जाता है। अगर हम मंथली देखेंगे तो हमारा नज़रिया बहुत चेंज होता है। तो जितना हम दूरी, जितना हम बड़ी अवधि को देखते हैं मार्केट को, उतना हम Fundamentals में बिलीव करते हैं, और जितना हम छोटी अवधि को देखते हैं उतना हम Technicals में बिलीव करते हैं। तो <clears throat> मैं एक बात हमेशा मानता हूं कि जब तक मार्केट 200 मूविंग एवरेज के ऊपर है तब तक मार्केट ज़बरदस्त तेज है। और आप जो मेरे साथ वीडियो में जुड़े हुए हैं आपको तो पता ही है कि जब 200 डे मूविंग एवरेज को छू के मार्केट ऊपर गया था वो बहुत अच्छा समय था हमको बाई करने का, जो कि आज के रेट में 200 डे मूविंग एवरेज हो गया है अठारह पाँच सौ। इसका मतलब ऑलमोस्ट 1500 पॉइंट निफ्टी 200 डे मूविंग एवरेज के ऊपर चल रहा है। ये बहुत अच्छी बात है। ओवरऑल मार्केट के अंदर में तेजी का माहौल रहना बहुत अच्छी बात है। और फॉर्चुनेटली डॉलर इंडेक्स भी जो है वो 105 से नीचे चला गया, ये भी बहुत अच्छी बात है। लेकिन जो बड़ा क्वेश्चन है कि अब क्या यहाँ से, तो इस क्वेश्चन को ना मैं दो भाग में डिस्ट्रीब्यूट करता हूँ, फंडामेंटल और टेक्निकल। एक वीडियो मैंने बनाया था उसमें मैंने यही एनालिसिस की थी, तो अगर आप वो वीडियो देखे होंगे तो बड़ा बड़ी ऐसे मैंने बातचीत की थी और उस समय भी तेजी का माहौल दिख रहा था। आज भी मैं वीडियो बनाना चाहता हूँ। तो ये एक Website है जहाँ पर मैं निफ्टी का पी रेशियो देखता हूँ। तो निफ्टी का जो पी रेशियो है वो 22.33 है अभी, और लॉन्ग टर्म मीडियन इसका देखेंगे तो 20.62 है। इसका मतलब मार्केट अभी हल्का सा लॉन्ग टर्म के आधार पे हल्का सा एक्सपेंसिव हो गया, तकरीबन 10% या 7-8% एक्सपेंसिव हो गया है। लेकिन जब मार्केट बहुत तेज हुआ था, जब बहुत यूफोरिया था, जैसे 2008 में यूफोरिया था, 2011 में यूफोरिया था, ये पी रेशियो 28, 25, 24, 29, 42 तक भी गया हुआ है ये यूफोरिया। इसका मतलब अगर Indian Market में यूफोरिया आना है तो अभी भी स्कोप है, मार्केट तेज हो सकता है, लेकिन डेफिनेटली अपना लॉन्ग टर्म मीडियम से एक्सपेंसिव हो गया। सिमिलरली अगर मैं प्राइस बाय बुक देखूं निफ्टी का तो थ्री है और इसका मैं अगर मीडियन देखूं तो तकरीबन 3.52 है। दोनों मोटा मोटी बात यही कर रहे हैं कि हल्का सा मार्केट जो है वो एक्सपेंसिव हो गया है। लेकिन क्या ये मार्केट, Indian Market एक्सपेंसिव रह सकता है for a long period of time? Possibly yes, because India का जो समय आया है आने वाले चार पाँच साल में, और ये मैं बार बार ये मैं बोल रहा हूँ, रिपीट कर रहा हूँ, तो I am sure that if you are following me आपको पता है ये चीज़ कि इंडिया का समय आ गया है। और जिस हिसाब से स्ट्रक्चरल रिफॉर्म्स हुए थे, जिस हिसाब से स्मॉल कैप और मिड कैप्स को परफॉर्म करना चाहिए था, आई थिंक इंडिया अब रेडी हो गया है कि वो स्मॉल कैप और मिड कैप का परफॉर्मेंस को, वो जो गैप है वो आराम से इंडिया भरेगा। आप देखिए <clears throat> एक वीडियो में मैंने बताया था कैसे आप small cap stock small cap में इन्वेस्ट करना चाह करना चाहिए आपको। तो <clears throat> माफ़ कीजिएगा आज गले में थोड़ा प्रॉब्लम हो रखा है, बट अब पिछले पाँच साल का रिटर्न देखिए, स्मॉल कैप सतहत्तर परसेंट, मिड कैप एक सौ अठारह परसेंट और जो निफ्टी है वो सतहत्तर परसेंट। इसका मतलब स्मॉल कैप के पास अभी भी बहुत स्कोप है कि वो आउट परफॉर्म कर सकता है मार्केट को। तो जब तक तेजी का माहौल नहीं होगा ना, जब तक हाइपर बुलिशनेस नहीं होगा ना, स्मॉल कैप आउट परफॉर्म करेगा नहीं। तो पिछले पाँच साल से इंडिया में इस तरह का हाइपरनेस आया नहीं है, तो ये हाइपरनेस हो सकता है कंटिन्यू रहे। ऑब्वियसली एक तरफा कभी चीज़ें ऊपर नहीं जाती है, ये ऊपर जाएगा फिर थोड़ा करेक्ट करेगा फिर ऊपर जाएगा। तो अभी ओवरबॉट ओवर मार्केट हो चुका है, शॉर्ट एकदम नहीं करना है, गलती से भी नहीं करना है, बट हाँ तेजी का माहौल बरकरार रहेगा और स्टॉक स्पेसिफिक एक्शंस जो हमको करना चाहिए, sectors को इवैल्यूएट करके sectors पे पोजीशन बिल्ड करना, जो टेलविंड वाले सेक्टर है, जैसे मैंने एक वीडियो में कहा था फाइनेंशियलाइजेशन थीम के ऊपर में जो मैंने एक वीडियो बनाया था जहां पर हमने stocks की बात की थी। आप देखो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट थीम्स मैंने वीडियो में रिकॉर्ड करता हूँ मैं काफ़ी रेगुलरली, तो अगर मैं इन्वेस्टमेंट थीम्स में लेटेस्ट वीडियो फाइनेंशियलाइजेशन थीम पे था, आप देखिए कितना अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं सारे stocks. तो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि आप ये सब मेरे थीम्स पे stocks पे जस्ट ब्लाइंडली पैसा डाल दीजिए, no, but I am saying that India के अंदर में थीम्स बहुत बनेंगे, बहुत चलेंगे और Indian Market स्ट्रक्चरल तेजी में है, तो इसको आप डिनाई नहीं कर सकते कि हम स्ट्रक्चरली वीक होंगे। करेक्शंस थोड़े बहुत आ सकते हैं, बट स्टॉक स्पेसिफिक अगेन बोलता हूँ, थीम स्पेसिफिक, स्टॉक स्पेसिफिक जो काम करेगा वो मार्केट में आने वाला चार पाँच साल में इतना पैसा बनाएगा कि शायद आने वाले पंद्रह बीस साल का कमाई आपको आने वाले तीन चार पाँच साल में मिल जाएगा। लेकिन हमेशा याद रखिए, जो ऊपर जाता है एक बार नीचे आता है, रियल में डिफरेंस वही क्रिएट करता है जो गिरते हुए बाजार में भी अपने कन्विक्शन पे खड़ा रह सके और अपने पोजीशन को हिलाए नहीं। तो आई एम श्योर दैट आप अपना कन्विक्शन खुद बिल्ड कर रहे होंगे और जब तक आप खुद नहीं बिल्ड करेंगे बड़ा पैसा नहीं डाल पाएंगे। तो congratulation once again for this twenty thousand Nifty. जचे रहिए और ये बिलीव रखिए कि भारत देश यहाँ से बस आगे बढ़ रहा है। जी ट्वेंटी का आप देख ही सकते हैं कितना ज़बरदस्त एक्सपीरियंस है। हमको भी अपने ग्रोथ को भारत के हिसाब से मैप करना है और आगे बढ़ते रहना है। Have a great life ahead और बस ऐसे ही मार्केट में लगे रहिए। बाय।